नहीं, Avanijesh अवस्थी के पास जाऊंगा।
भा, भाई मैं
Avanijesh जी, ये तस्वीरें आप भी देख रहे हैं, ये तस्वीरें आप भी देख रहे हैं, ये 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 भी ये ये तस्वीरें आप देख रहे हैं कि भाई, और ये पहली बार नहीं है, दूसरी बार, पिछले पिछले सत्र में भी इस तरह की तस्वीरें आई, इस बार भी उसी तरह की तस्वीर आ रही है।
राजीव भाई मुझे एक मिनट करेक्ट करने दीजिए। राजीव भाई, राजीव भाई एक मिनट, एक मिनट, मिनट बेनती है।
भाई एलओपी होकर वो कह रहे हैं कि वेल में जाओ, वेल में जाने तक तो चलो एक मिनट के लिए मान लिया कि ठीक है प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हालांकि ये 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 जो नई एक गाइडलाइन है या यूं कहिए कि जिस पर आम सहमति बन चुकी है कि वेल में जाकर प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, वो तो खैर तोड़ ही रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से वो बिट्टू की तरफ इशारा कर रहे हैं और जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि आ जाओ, जैसे कि मतलब आज जो है मतलब दो दो हाथ हो ही जाए, आज आर पार की लड़ाई हो जाएगी, ऐसे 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 कौन बिहेव करता है भाई?
रंजीत जी, पहली बात तो मैं ये Tehseen भाई से पूछना चाहता हूँ, और वो हमेशा बहुत ही सेंसिबल स्टैंड लेते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। आज आप एक साल की बात कर रहे हैं, चौरासी में बारह हजार सिखों का कत्लेआम हुआ, एक गोली तक नहीं चली पुलिस की, पुलिस की लाठी तक नहीं चली, गोली तो बहुत दूर की बात है, और कोई चार्जशीट नहीं, कोई कन्विक्टेड नहीं। ये तो दो हज़ार चौदह के बाद एक व्यक्ति, अब तक एक व्यक्ति पकड़ा गया है। ये है असलियत। आप एक साल की चार्जशीट मांग रहे हैं, मैं छब्बीस साल की चार्जशीट मांग रहा हूं।
हम्म
छब्बीस साल तक क्या हुआ उन बारह हजार सिखों के साथ, उनके साथ कौन सा न्याय हुआ? पहली बात। दूसरी बात, यह अजीबोगरीब बात है कि Congress में रहते हुए कोई व्यक्ति तो शहीद हो सकता है, लेकिन Congress से बाहर आते ही अगर उसका पोता बाहर आ गया तो वो शहीद भी नहीं रह जाएगा।
हम्म
वाह भाई वाह, क्या Tehseen भाई, क्या शहादत की आपने परिभाषा दी है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। शहादत का तमगा सिर्फ कांग्रेसी को मिल सकता और किसी को नहीं मिल सकता। तीसरी बात Tehseen भाई, एक बात बड़ी साफ से सुन लीजिए, पंजाब में जिस तरीके की हरकतें हो रही हैं उसमें पॉलिटिक्स से बाहर आना चाहिए। चन्नी को यह कह करके नहीं कहा जा सकता कि वो उनकी अपनी राय है। Congress पार्टी के सांसद होने के नाते Congress पार्टी ने नाम दिया तब उनको बोलने का मौका दिया। Congress पार्टी ये नहीं कह सकती कि उनकी पर्सनल राय है। संसद के बाहर आप, आपके कर्नाटक के मंत्री कहते हैं कि जब से हमने पांच लाख रुपए बढ़ाई है आत्महत्या का, तब से किसान जो है ज्यादा करने लग गए, आत्महत्या करने लग गए। पर्सनल व्यक्ति मणिशंकर अय्यर से लेकर दिग्विजय सिंह तक किस किस के आप व्यक्ति हैं? आप ये बता दो, किसी का ऑफिशियल वक्तव्य भी होता है Congress में? संसद के भीतर बोलने वाला Congress का एक सांसद और उसकी राय व्यक्तिगत, ये सही है नहीं? चौथी बात मैं फिर आपसे कहता हूं, अगर ravneet singh bittu के दादाजी के बारे में, उन्होंने शायद पिताजी कहा, लेकिन दादाजी के बारे में अगर कोई बात कही गई, क्या वो शहीद भी नहीं रहे, तो आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए था उनको कि जय हो चन्नी साहब, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूं, आपने बहुत सही कहा, ये तो नहीं कर सकता ना कोई। तो बात बड़ी साफ सी है, किसने उकसाया किसको, ये महत्वपूर्ण है। Tehseen, मैं, आपने कहा कि जो गलत बात होती है गलत कहनी चाहिए, और मैं भी कहता हूं कि मैं फिर भी ये मानता हूं, चलिए मैं आपकी बात मानता हूं कि केंद्रीय मंत्री होने के नाते उनको वेल की तरफ नहीं आना चाहिए था, लेकिन आप ये तो कहें कि कोई व्यक्ति शहीद तब तक रह सकता है जब तक वो Congress पार्टी में है। Congress पार्टी से अगर उसका पोता भी बाहर आ जाए तो उससे शहादत का दर्जा भी वापस ले लो। ये इसके बारे में अगर कुछ आप दो शब्द प्रकाश डाल सकें तो जरूर डालिएगा।
हम्म Tehseen Tehseen पूनावाला।
नहीं, मैं मानता हूं, मैं बिल्कुल मानता हूं कि कोई भी व्यक्तिगत टिप्पणी किसी के बारे में, किसी के परिजनों के बारे में, खास करके जिन्होंने शहादत दी है और बिट्टू साहब के परिवार, दादाजी ने शहादत दी, नहीं देनी चाहिए। मैं बिल्कुल इस बात को मानता हूं, लेकिन बिट्टू जी की, लेकिन मैं एक चीज, चन्नी साहब की एक चीज को डिफेंड करना चाहता हूं यहाँ पर। देखिए, वहां के जो 20 लाख लोगों ने इलेक्ट किया है अमृतपाल सिंह को, मैं ये नहीं कह रहा हूं अमृतपाल सिंह अच्छा है बुरा है, मेरी बात को समाप्त होने दीजिए। उनको एक एमपी की जरूरत है, या तो आप उनको चार्जशीट करते कॉन्विक्ट कीजिए या तो उनको छोड़िए। वो कॉन्स्टिट्यूएंसी क्यों सफर करे, वो ये बात कह रहे थे। वो बहुत सही, वो बहुत सही दिशा में बात कर रहे थे। शायद वो प्रकट नहीं कर पाए अपनी बात, लेकिन पर्सनल टिप्पणी पर मैं नहीं, मैं समझता हूँ किसी पर भी पर्सनल टिप्पणी नहीं होनी चाहिए। चन्नी साहब को करनी चाहिए, ना बिट्टू साहब को करनी चाहिए, ना बिट्टू साहब को वेल की तरफ जाना चाहिए।
ना लेकिन लेकिन मैं Avanijesh जी आपके पास आऊंगा, लेकिन ये सवाल का जवाब तो त, मतलब बनता ही है कि कह रहे हैं कि मैं अमृतपाल सिंह पे कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, अच्छा है बुरा है। भाई आपके आपके पास दुनिया भर के लोगों के बारे में राय है, आपके पास मोदी से लेकर के और तमाम लोगों के बारे में, अमृतपाल के बारे में आप नहीं बोलते। अमृतपाल पे कहते हैं कि मैं नहीं, मैं, मैं नहीं बोलूंगा कि वो अच्छा है कि बुरा है। ये क्या बताता है भाई Avanijesh जी?
कौन बोला?
मैं, मैं
अभी आपने कहा ना Tehseen, Tehseen आपने कहा ना कि मैं नहीं बताऊंगा कि वो अच्छा है कि बुरा है, लेकिन 20 लाख लोगों ने चुना है, ये आपने अभी कहा।
नहीं नहीं, मैंने ये नहीं कहा। नहीं नहीं नहीं, मैंने ये नहीं कहा। नहीं नहीं, मैं ये, मैं उन पे, उन पे, मैं वोटर्स पे टिप्पणी नहीं करूंगा, अच्छा किया या बुरा किया, वोटर्स पे, क्योंकि वो जनता जनार्दन है, जनता भगवान होती है।
चलिए ठीक है, ठीक है,
मैं जनता पे कह रहा हूं, मैं उन पे टिप्पणी नहीं करूंगा।
Tehseen, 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 Tehseen,
हाँ
मैं, मैं नहीं चाहता हूं, मैं नहीं चाहता हूं कोई भी टेरर अक्यूज आए पार्लियामेंट।
मैं भी, मैं भी, मैं भी, मैं भी, अरे मैं भी उन वोटर पे, मैं भी उन वोटर्स के बारे में कोई प्रश्न चिन्ह नहीं लगाऊंगा जिन्होंने उज्जवल निकम को हराया,
मैं बहुत क्लियर हूं जी, करेक्ट,
हाँ,
उज्जवल निकम को हराया, जिस, जिन्होंने कसाब को फांसी पे चढ़ाया था।
हाँ करेक्ट।
एक अमृतपाल जीत सकता है इस लोकतंत्र में, लेकिन उज्जवल निगम हार सकता है, हार जाता है, यह है ना सच।
हम्म ठीक है। मैं लेकिन मैं एक बार फिर से जरा, हाँ
तो मैं, मैं इस बारे में इस विस्तार में नहीं जाना चाहता Tehseen, लेकिन एक बात है, संसद में मर्यादाओं की, सीमाओं की, अपनी गरिमा की जो अपेक्षा की जाती है, मैं, मैंने पहले कहा कि अगर रवनीत सिंह बिट्टू अगर गए गलत किया, लेकिन ये उस राइडर के साथ है कि लीडर ऑफ ऑपोजिशन अगर वो किसी को वेल में आने के लिए कहते हैं, जिस तरीके की भड़काऊ बातें करते हैं, आपको बिना किसी if and but के कहना चाहिए कि नहीं, एक लीडर ऑफ ऑपोजिशन भी केंद्रीय मंत्री का पद होता है उसका, वो भी केंद्रीय मंत्री ही है, तो इसलिए उसको भी मर्यादा का ध्यान रखना चाहिए।
हम्म हाँ हम्म बिल्कुल बिल्कुल। और ये सिर्फ ये ये जो सवाल है ये संसद से लेकर संसद से लेकर और सोशल मीडिया तक ये सब जगह लागू होती है। ठीक है, संसद इस देश के लोकतंत्र का मंदिर है, तो वहां पे इसलिए ये सवाल ज्यादा तीखा हो गया है कि भाई, और खास करके लीडर ऑफ अपोजिशन इस तरह का व्यवहार कर रहे हैं, इसलिए ये सवाल ज्यादा बड़ा हो गया है। लेकिन मैं कह रहा हूं कि ये ट्रेंड है जो कि आपको संसद से लेकर सोशल मीडिया तक सब जगह दिखाई देता है। और समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं हमारे साथ मनोज यादव। मनोज जी, आज जो आपके पार्टी के हैंडल से जो ट्वीट किया गया है केशव प्रसाद मौर्य के के लिए और जो पोस्ट लिखा गया है, क्या आपको लगता है कि उसकी भाषा ये होनी चाहिए जिस तरीके की भाषा उसमें लिखी गई, तुम तड़ाक करके, और क्या किस तरह की बात लिख रहे हैं? ये फ्रस्ट्रेशन निकल रहा है इस बात का कि आपके इतने तमाम चाहने के बावजूद सरकार नहीं गिर रही। रोज बयान दे रहे हैं अखिलेश यादव की सरकार अब अब गई कि तब गई, लेकिन सरकार का कुछ नहीं हो रहा। तो ये फ्रस्ट्रेशन इस रूप में निकल रहा है क्या?
कौन सी सरकार वाली, उत्तर प्रदेश वाली की वहां दिल्ली वाली?
भाई आपकी इच्छा तो दोनों गिराने की है, लेकिन एक भी नहीं गिर रही।
किस सरकार का? जिस दिन चाहेंगे उस दिन गिर जाएगी।
कमाल ही है।
दिल्ली वाली तो जब चाहेंगे तब गिरा लेंगे, इसमें कौन सी बड़ी बात नहीं।
तो गिरा दीजिए, तो कौन रोके, रोक कौन रहा है आपको भाई? फिर भी आप नहीं गिरा पा रहे हैं।
अरे तो अभी अभी उसकी अभी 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 उसका शुभ मुहूर्त नहीं आया ना। हम शुभ मुहूर्त पे काम करते हैं, हम थोड़ी नहीं कि राम मंदिर ऐसे उद्घाटन कर दें पंद्रह सेकंड का तीस सेकंड का मुहूर्त निकाल के, हम वो वाले नहीं है ना, शुभ मुहूर्त पे करेंगे।
दिल बहलाते रहिए, अच्छी बात है। हाँ हाँ,
हाँ नहीं नहीं, वो तो अपनी अपनी खुशी की बात है भाई, जिसको जो खुश लगे। लेकिन बड़ी बात है आपने, मैं अपनी पार्टी वाले बयान का बात को दूंगा, जो भी बयान है उसका जवाब, लेकिन अभी बड़ी डिबेट चल रही थी, इतना ज्ञान आया। अच्छा मुझे बताएंगे, हमारे उत्तर प्रदेश में भी सदन है विधानसभा का, हमारे यहाँ भी चेयरमैन बैठते हैं विधानसभा में, उनकी भी मैं भाषा सुनता हूँ, कितने सौम्यता से कानपुर वाले हमारे बीजेपी के जो विधायक जी कितने प्यार से, कितने अच्छे से नेता सदन, नेता प्रतिपक्ष सब। ओम बिरला जी का तेवर देखा था? ये तो राहुल जी है जो बर्दाश्त कर रहे हैं, समाजवादी पार्टी नेता प्रतिपक्ष होते और तेवर ओम बिरला जी के अगर ये होते, भले वो चेयरपर्सन है, इतना तेवर दिखाने की आवश्यकता उनको नहीं है।
तो क्या क्या कर लेते, क्या कर लेते?
ये तेवर ना दिखाएं, ना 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 ना, उनकी मर्यादा है।
वही तो मैं ये, ये भी नहीं, ये भी इसका भी इसका भी खुलासा कर ही दीजिए ना। ये भी ये भी ये भी दिल में क्यों रखे हुए हैं, ये भी बता दीजिए।
सुनिए, हाँ मैं कह, मैं बता रहा हूं, समाजवादियों को दिखा के दिखाएं तेवर, उसी सदन में हमारे सैंतीस हैं, दिखा के ऐसा तेवर दिखाएं, पता चल जाएगा कि उनको टेस्ट वैसा ही जवाब मिलेगा।
नहीं तो क्या, वही तो मैं पूछ रहा हूं, तो क्या कर लेते? कुछ कुछ बता दीजिए, टिप्स मिल जाएगा राहुल गांधी को।
क्या एक कुछ कुछ क्या वो एक मिनट
वो अकेले खुद से नहीं कर पा रहे हैं, आपसे सीख के कुछ कर लेंगे। बता तो दीजिए मनोज यादव क्या कर लेते?
देखिए, हर दल का व्यक्ति, अरे रुकिए, अरे बता रहा हूं ना, बता रहा हूं, हर दल का व्यक्ति जो भी लोकसभा अध्यक्ष होता है उसका सम्मान करता है।
हाँ।
और ये देखिए आपके स्क्रीन पर चल रहा है, देखिए वीडियो, कैसे गुस्सा आ रहे हैं, इतना तो हम किसी दुश्मन को ना डांटे और वो कितना तेवर दिखाते हैं।
हाँ। हाँ।
ये सुकून माने राहुल गांधी जी का कि बहुत सौम्यता से राहुल गांधी जी हाथ का इशारा कर रहे हैं, क्योंकि एक मंत्री बेल में आ रहा, आप उल्टी गंगा बहाने की कोशिश करेंगे।
हाँ। मनोज यादव, मनोज यादव।